नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी कक्षा छः पाठ एक, hamara atit का जो पाठ एक है, क्या, कब, कहां और कैसे, उस पर आज चर्चा करेंगे। इतिहास है की पुस्तक है जो उसका नाम है hamara atit, और उसका जो पहला पाठ है क्या, कब और कहां, इसके विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। इसके पाठ्य पुस्तक के आधार पर जो प्रश्न है उस पर आज चर्चा की जाएगी। हाँ, इससे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि थोड़ा स्वास्थ्य ठीक न होने के कारण से आवाज़ में यहाँ पर दिक्कत हो सकती है आप लोगों को, और फिर भी आप लोगों के लिए प्रयास निरंतर जारी है और निरंतर जारी रहेगा। आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जुड़ करके अनेक तमाम उन वीडियो को देख सकते हैं जो कक्षा छः, सात, आठ, नौ, दस एन सी ई आर टी की किताबों से संबंधित है, और छः, सात, आठ, नौ, दस के बच्चों के लिए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ उन प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने वाले लोगों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि छः, सात, आठ, नौ, दस से ही अनेक प्रश्न पूछे जाते हैं और उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर चर्चा की जाती है, जो भी पाठ आधारित होते हैं और साथ में जो पाठ्य पुस्तक पर प्रश्न होते हैं उन पर चर्चा की जाती है। आइए चर्चा शुरू करें। पहला प्रश्न देखें, सुमेल करो करके यहाँ पर दिया गया है, सुमेलित करते हैं। नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी के लोग शिकार तथा संग्राहक थे, शिकार करते थे और फल फूल, फल, जड़, कंदमूल इन चीज़ों का संग्रहण करते थे। और जो भारत ही उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में मानव के पहले साक्ष्य मिले हैं वह भी नर्मदा घाटी से ही मिले हैं, नर्मदा घाटी के हथनौरा से मिले हैं। यूजीसी नेट हिस्ट्री में ये प्रश्न पूछा गया था। मगध, मगध के विषय में कर रहे हैं बात तो सोलह महाजनपदों में पहला बड़ा राज्य था। उसके बाद अगर हम गारो पहाड़ियों की बात करें तो गारो पहाड़ी जो मेघालय में है वहाँ से आरंभिक कृषि के प्रमाण मिले हैं। गारो, खासी, जयंतिया की पहाड़ियाँ कहाँ हैं? मेघालय में है। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ, ये प्रथम नगर थे। यहाँ पर नगरीकरण हुआ था या नहीं, सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता जिसको हम कहते हैं, इसके विषय में आगे हम पढ़ेंगे। और गंगा घाटी लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर यहाँ पर हैं। इस प्रकार से कक्षा छः वालों को अपने नोटबुक में लिखना होगा। नर्मदा घाटी बिल्कुल सामने लिखना होगा, शिकार तथा संग्राहक। मगध पहला बड़ा राज्य, गारो पहाड़ियाँ आरंभिक कृषि, सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ प्रथम नगर, गंगा घाटी लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर। प्रश्न नंबर दो देखें, पांडुलिपि तथा अभिलेखों में क्या अंतर है। आप लोग पाठ के चर्चा के दौरान अगर पाठ की चर्चा इसे देख चुके हैं तो आप लोग बड़ी आसानी से बता देंगे कि पांडुलिपियाँ प्रायः ताड़पत्रों, भोजपत्रों पर हाथ से लिखी जाती थी, जबकि अभिलेख को पत्थर या धातु जैसे कठोर स्तरों पर उत्कीर्ण खोदकर लिखना खोदकर लिखना या नहीं उत्कीर्ण किया जाता था। खोदकर लिखा जाता था या उत्कीर्ण किया जा सकता था, किया जाता था। आओ चर्चा करें इसके बाद। आपने देखा था कि पाठ के प्रारंभ में ही रसीदा नाम की एक बालिका थी। रसीदा के प्रश्न को फिर से पढ़ो, इसके क्या उत्तर हो सकते हैं। रसीदा हमें अतीत के विषय में पांडुलिपियों व अभिलेखों के अध्ययन करके जानकारी प्राप्त की जा सकती है। अतीत के विषय में जानना चाहती थी रसीदा, तो हम देख सकते हैं कि हमें अतीत के विषय में पांडुलिपियों और अभिलेखों का अध्ययन करके जानकारी प्राप्त की जा सकती है। इसके अलावा ईंट और पत्थरों से बनी इमारतों के अवशेष, चित्रों, मूर्तियों, औजारों, हथियारों, बर्तनों तथा सिक्कों के द्वारा भी जानकारी मिलती है। आइए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। पुरातत्वविदों द्वारा अपनाई जाने वाली वस्तुओं की एक सूची बनाओ। इसमें से कौन सी वस्तुएँ पत्थर की बनी हो सकती हैं? पुरातत्वविदों द्वारा बना पाई जाने वाली वस्तुएँ सिक्के हैं, हथियार हैं, आभूषण हैं, चित्र है या मूर्तियाँ हैं, औजार हैं, हड्डियाँ हैं, पत्थर तथा ईंटों से बनी इमारतों के अवशेष हैं जो पुरातत्व विदु पुरातत्वविदों द्वारा वस्तुएँ खोजी जाती हैं, जिसके आधार पर पुरातत्वविद क्या करते हैं, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का की जानकारी प्राप्त करते हैं। पत्थर से बनी वस्तुएँ जैसे इमारत है, हथियार है, औजार हैं, मूर्तियाँ हैं, ये हो सकती हैं। अगला प्रश्न देखें, साधारण स्त्री तथा पुरुष अपने कार्यों का विवरण क्यों नहीं रखते थे, इसके बारे में तुम क्या सोचती हो या आप क्या सोचते हैं? साधारण स्त्री पुरुष अपने कार्यों का विवरण नहीं रखते थे, इसके निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। साधारण स्त्री तथा पुरुष अपने कार्यों को इतना महत्वपूर्ण नहीं मानते होंगे कि उनका विवरण तैयार किया जाए, और साथ ही साथ यह संभव, यह भी संभव है कि वे पढ़े लिखे न हो, और यह भी संभव है कि वे गरीब हो और उत्कीर्ण करवाने का कार्य खर्चीला हो। प्रश्न नंबर छः है यहाँ पर, कम से कम दो ऐसी बातों का उल्लेख करो जिनसे तुम्हारे अनुसार राजाओं और किसानों के जीवन में भिन्नता का पता चलता है। राजाओं और किसानों के जीवन में अंतर देख सकते हैं आप लोग। राजाओं का जीवन वैभव तथा ऐश्वर्य से परिपूर्ण होता था, जबकि किसानों का जीवन कष्टों भरा होता था। राजा अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे, जबकि किसान अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। आगे चर्चा करें हम प्रश्न नंबर सात पर।
पृष्ठ एक पर शिल्पकार शब्द का पता लगाइए। आज प्रचलित कम से कम पाँच विभिन्न शिल्पों की सूची बनाइए। शिल्पकार मतलब जो किसी एक विशेष कला में निपुण हो। यहाँ पर देख सकते हैं स्त्री और पुरुष, स्त्री तथा दोनों पुरुष दोनों होते हैं, शिल्पकार हो सकते हैं। जैसे शिल्पकार में आप देख सकते हैं हस, हस्तशिल्प, भवन शिल्प, मूर्ति शिल्प, काष्ठ शिल्प और चर्म शिल्प। इसमें से जो स्त्री पुरुष दोनों कर सकते हैं, हस्तशिल्प है और मूर्ति शिल्प है। जबकि जो तीन काम है, हस्त, भवन शिल्प, काष्ठ शिल्प और चर्म शिल्प, अधिकांशतया इसे पुरुषों के द्वारा किया जाता है या पुरुष करते हैं। अगला प्रश्न, अतीत के पुस्तकों, पुस्तकें किन किन पर लिखी गई थी? तुम इनमें से किन पुस्तकों को पढ़ना पसंद करोगे? अतीत की पुस्तकें निम्न विषय पर लिखी जाती थी: धार्मिक मान्यताओं व व्यवहार पर, राजाओं के जीवन पर और औषधियों तथा विज्ञान पर। पाठ में चर्चा के दौरान हम इन बातों पर चर्चा कर सक कर चुके हैं और साथ ही साथ अतीत की जो पुस्तकें थी महाकाव्य, कविताओं तथा नाटक पर भी लिखी जाती थी। आइए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं? ये एनसीईआरटी जो किताब है उसके पेज नंबर तीन में प्रश्न दिया गया है। ये पाठ्य पुस्तक के पाठ के पीछे ना होकर के पाठ में ही कुछ प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, उस पर उत्तर है। आज लोग यात्राएं अपने रिश्तेदारों, मित्रों आदि से मिलने के लिए करते हैं, काम करने के लिए यात्राएं करते हैं, व्यापार के लिए भी यात्राएं करते हैं और पर्यटन स्थलों की सैर के लिए भी यात्राएं करते हैं। ऐसे ही एक और प्रश्न पूछा गया था, क्या तुम बता सकते हो कि कठोर स्तर पर लेख लिखवाने के क्या लाभ थे, ऐसे करवाने में क्या-क्या कठिनाइयाँ आती थी? कठोर स्तर पर लिखे लेखों को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता था क्योंकि ये लेख आसानी से मिट नहीं पाते थे। हम अभिलेखों के माध्यम से अतीत की जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। कठोर स्तर पर लिखना कठिन कार्य था जिसके, जिसे लिखने में अधिक समय लगता था। अगला प्रश्न है, क्या पुरातत्वविदों को बहुधा कपड़ों के अवशेष मिलते होंगे? पुरातत्वविदों को कपड़ों के बहुत कम अवशेष मिलते होंगे क्योंकि उस समय जो सूती का उपयोग होता था, सूती कपड़े का उपयोग किया जाता था जो समय के साथ साथ सड़ गल जाता है। अगला प्रश्न हम देखें, इतिहास और तिथियां। इतिहास और तिथियों के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा की थी कि बीसी का मतलब होता है ईस्वी पूर्व या नहीं बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व हम भी कह सकते हैं। ईसा पूर्व कहें या ईस्वी पूर्व कहें या बीसी कहें या बिफोर क्राइस्ट कहें, ये सब एक ही चीज़ है। ऐसे ही एडी हिंदी में इसे ईस्वी लिखा जाता है, जबकि एनो डोमिनी नामक दो लैटिन शब्दों से बना है। इसका तात्पर्य होता है ईसा मसीह के जन्म के वर्ष वर्ष से है। कभी कभी एडी की जगह सी तथा बीसी की जगह बीसी का प्रयोग होता है। सी अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा तथा बीसी का प्रयोग बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में क्रिश्चियन एरा का प्रयोग सामान्य हो गया है। भारत में तिथियों के रूप में तिथियों के रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था। कभी कभी अंग्रेज़ी के बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है, जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट या नहीं वर्तमान से पहले है। अगला प्रश्न जो यहाँ पर दिया गया था कि प्रश्न नंबर तीन पर था, दो तिथियाँ हैं, उनका पता लगाओ। ये तिथियाँ सैंतालीस सौ और पच्चीस सौ है। इसके लिए बीसी अक्षर समूह का प्रयोग करेंगे। अन्यत्र भी यहाँ पर पाठ्य पुस्तक में प्रश्न दिए थे, जैसे कि हमने पहले पढ़ा था, अभिलेख कठोर स्तरों पर उत्कीर्ण किए जाते हैं। इसमें से अभिलेख कई सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। अभिलेखों, लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। अभिलेखों को लिखने के लिए लिपि और भाषा का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। यह कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था, इसका पता अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने के लिए एक प्रक्रिया द्वारा किया जा सकता है। इसके बाद इस प्रकार के अज्ञात लिपि को जानने के लिए एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीका देश मिस्र से मिलती है। लगभग 500 वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। आइए आगे चर्चा करें। ये इस प्रकार से आप लोगों ने देखा था कि जैसे मिस्र के उत्तरी तट पर क्या है, रोसेटा नाम का एक कस्बा है, छोटा सा शहर है। यहाँ से एक ऐसा उत्कीर्ण पत्थर मिलता है जिस पर एक ही लेख में तीन तीन भिन्न भिन्न भाषाओं, लिपियों, यूनानी, मिस, मिस्री, मिस्त्री मतलब मिस्र, दो प्रकार के हैं। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते हैं। उन्होंने बताया कि राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं, इसे कारतूस कहा जाता है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई कारतूस किसे कहा जा सक, कहा जाता है? जो राजाओं और रानियों के नाम लिखे गए हैं छोटे से एक डिब्बे में या फ्रेम में, उसे कारतूस कहा जाता था। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस, मिस्र के संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्री अक्षरों का समानार्थक ध्वनियों की पहचान की, जैसे कि तुम देख सकते हो यहाँ पर।
कि ये चित्र एक जैसे हैं, जैसे यहाँ पर और यहाँ पर समानता पाई गई है। ऐसे ही उन्होंने दोनों भाषाओं में समानता खोजने की कोशिश की और साथ ही साथ ए अक्षर के लिए चिड़िया के चित्र बने हैं। ए के लिए अगर हम देखें तो यहाँ भी चिड़िया का प्रयोग किया गया है। और एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन्न अक्षर जिसके लिए प्रयुक्त हुए हैं, वो आसानी से अभिलेख भी पढ़ सकते थे। ये विद्वानों का मानना है। मिस्र मिस्र के रोसेटा नामक कस्बे में मिले पत्थर पर लेख कितनी भाषाओं तथा लिपियों में उत्तीर्ण है उत्कीर्ण है। अभी हमने देखा था कि मिस्र के जो उत्तरी तट पर रोसेटा नामक कस्बे में मिले पत्थर पर लेख तीन भिन्न भिन्न भाषाओं तथा लिपियों में उत्कीर्ण हैं। शेर का चित्र किस अक्षर के लिए प्रयुक्त किया गया है? शेर का चित्र एल के लिए लायन, जिससे दर्शा सकते हैं हम, उसके लिए प्रयुक्त किया है। चिड़िया का चित्र किस अक्षर के लिए प्रयुक्त होता है? चिड़िया का चित्र ए अक्षर के लिए प्रयुक्त होता है। यह चर्चा हम पहले कर चुके हैं। और देखें आज का आखिरी प्रश्न कि तुम्हें एक पुरातत्वविद का साक्षात्कार लेना है, तुम उन पांच प्रश्नों के विषय में तुम पुरातत्वविद से क्या पूछना चाहोगे? अगर आप लोगों से पुरातत्वविद का अगर आप लोगों को साक्षात्कार लेना है तो आप क्या प्रश्न पूछ सकते हैं? आप पूछ सकते हैं कि पुरातत्वविद अतीत से बनी तथा प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुओं का अध्ययन क्यों करते हैं? साथ ही साथ पुरातत्वविद किसी स्थान की खुदाई किस आधार पर करते हैं? क्या खुदाई करते समय किसी प्रकार की सावधानी भी रखी जाती है? खुदाई में मिली चीज़ों की उम्र कैसे पता लगाया जाता है और खुदाई में मिली चीज़ों को कहाँ और क्यों रखा जाता है? ये सब चीज़ें आप लोग पूछ सकते हैं पुरातत्वविद से। ये थे कक्षा छः के पाठ एक के प्रश्न, पाठ आधारित प्रश्न और पाठ में चर्चा के दौरान आए प्रश्न। दोस्तों, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बने बने रहें और हो सके तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसे ऑल में रख लीजिए, क्योंकि जैसे ही हमारा अगला वीडियो आता है तो उससे आपको सबसे पहले सूचना मिल जाती है। अपने पढ़ाई निश्चित तौर पर आप लोग जारी रखें और जय हिंद, जय भारत।